Hello everyone, welcome back to my channel. वैसे तो हम लोग मुंबई में रहते हैं, लेकिन रहने वाले कानपुर के हैं। आज मेरे बेटे का कानपुर की फेमस खस्ता और आलू खाने का मन था, तो मैंने कहा अभी क्या करूँ उसका, मैंने कानपुर तो जा नहीं सकते, तो मैंने उसको बोला चलो मैं ही तुमको बना के खिलाती हूँ। तो आज मैंने नाश्ते में यही बनाया है, कानपुर की फेमस मसाला आलू और खस्ते। देखिए कितने खुश है देख के खस्ते और आलू को, और खा के भी कितना खुश हो रहा है। चलिए आपको मैं बताती हूँ कि किस तरीके से मैंने बनाया है। अब सबसे पहले हम खस्ते बनाने के लिए उड़द की दाल लेंगे। उड़द की दाल मैंने वन फोर्थ कप ली है। इसको हम पानी में भिगा देंगे और कम से कम आधे घंटे के लिए इसे भीगे रहने देंगे। खस्ते का आटा लगाने के लिए मैंने दो कप मैदा लिया है। अब दो कप मैदा है तो मैंने वन फोर्थ कप उड़द की दाल ली है। अब इसमें हम एक छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। और एक चम्मच मैंने अजवाइन भी ली है। अब अजवाइन को हम हाथ से अच्छे से मसल लेंगे, फिर इस मैदे में डालेंगे। अब वन फोर्थ कप मैंने घी भी लिया है, आप उसकी जगह तेल भी ले सकते हैं, आप रिफाइंड ऑयल या वनस्पति कुछ भी ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स हो जाने देंगे। जो घी है वो आटे में अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। ये देखिए, जब अच्छे से इसमें हाथ में मुट्ठी में आने लगे आटा तो समझ जाना चाहिए कि घी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी लेके आटे को हम गूंद लेंगे। आटा हमको बहुत हार्ड नहीं गूंदना है, सॉफ्ट आटा गूंदना है। ये देखिए, जिस तरीके से मैं गूंद रही हूँ उसी तरीके से गूंदिएगा। आटा हमारा गूंद चुका है। अब इसको हम कम से कम आधे घंटे के लिए रख देंगे। तब तक हम आलू बनाते हैं। मीडियम साइज़ के मैंने नौ आलू ले लिए हैं। आलू को इस तरीके से मैंने छोटा-छोटा काट लिया है। अब देखिए, आलू हमारे सारे कट चुके हैं। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने हिसाब से डालिएगा। आधी चम्मच हम हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटी चम्मच मैंने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, उसको भी डालेंगे। अब एक चम्मच हमने पिसे धनिया पाउडर लिया है। अब आधी चम्मच हमने भुना जीरा का पाउडर लिया है। अब आधी चम्मच हमने काला नमक लिया है और एक छोटी चम्मच हमने चाट मसाला लिया है और आधी छोटी चम्मच हमने गरम मसाला पाउडर लिया है और ऊपर से हरी धनिया ली है। इन सभी चीज़ों को हम हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। बहुत तेज़ इसको मिक्स नहीं करना है, नहीं हमारी आलू टूट जाएंगी। कढ़ाई में हम तेल गरम होने के लिए रख देंगे। एक छोटा चम्मच मैंने जीरा लिया है, थोड़ी सी हींग ली है और थोड़ा सा कड़ी पत्ते लिए हैं और एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी ली है, आधा चम्मच मैंने अजवाइन ली है और एक चम्मच मैंने सौंफ ली है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम भून लेंगे और जो आलू में मिक्स करके मसाला हमने रखा था वो सभी आलू को हम इस तेल में डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। अब इसके ऊपर मैंने छः सात हरी मिर्च ले ली है। हरी मिर्च को मैंने बीच से काट लिया है। अब इसी आलू में हम मिर्च को डाल देंगे और अच्छे से मिला देंगे। अब इसके ऊपर से हम थोड़ी सी और हरी धनिया डालेंगे, जिससे और टेस्टी लगेगा हमारा आलू। ये आलू खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अब चलिए, अब हम लोग खस्ते की तैयारी करते हैं। खस्ता बनाने के लिए जो हमने दाल भिगा के रखी थी वो भीग गई है। अब दाल को हम दरदरा पीस लेंगे। दाल को बहुत पतला नहीं पीसना है। अब हमने एक चम्मच सौंफ ली है और एक चम्मच खड़ी धनिया ली है। ये दोनों चीज़ों को हम कूट लेंगे। ये सौंफ और खड़ी धनिया हमारी कूट चुकी है। अब हम एक पैन लेंगे, पैन में हम तेल लेंगे। दो बड़ी चम्मच मैंने तेल लिया है। उसमें हम वन फोर्थ कप बेसन लेंगे और बेसन को अच्छे से भून लेंगे। इसमें मैंने थोड़ी सी हींग भी डाली है। अब बेसन हमारा भुन गया है। जो दाल हमने पीस के रखी थी वो इसी बेसन में हम डाल देंगे और इसको भी हम भून लेंगे। दाल को हमें अच्छे से भूनना होगा, क्योंकि अगर दाल अच्छे से नहीं भूनेंगे तो अंदर से कच्चापन लगेगा। अब हम एक छोटी चम्मच नमक का डालेंगे और जो हमने सौंफ और खड़ी धनिया कूट के रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे। आधी चम्मच हम भुना जीरा पाउडर डालेंगे और एक चम्मच हमने पिसी लाल मिर्च ली है उसको डालेंगे। एक छोटी चम्मच हम आमचूर पाउडर डालेंगे और दाल को फिर से अच्छे से भून लेंगे। दाल हमारी भुनने को आई है। ये देखिए दाल हमारी अच्छे से भुन चुकी है। हम आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाले को भी दाल में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब दाल हमने रख दी है और दाल ठंडी हो गई है। इसमें दो चुटकी हम खाने वाला सोडा डालेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत थोड़ा सा डालना है। खाने वाला सोडा इसमें मिक्स कर देंगे जिससे हमारी कचौरियाँ अच्छे से फूलेंगी। अब देखिए इसको हम मिला के साइड में रख देंगे। कढ़ाई में हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल हमने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। इसमें सरसों का तेल यूज़ नहीं करते हैं खस्ते बनाने में। अब देखिए हमारा आटा अच्छे से फूल गया है। अब इसमें हम छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। अब एक लोई हमने ली है और इसको हम अंदर से कटोरी के जैसा आकार दे देंगे। ये देखिए जिस तरीके से मैं दे रही हूँ उसी तरीके से दीजिएगा। अब इस पे हमने एक चम्मच जो दाल का मसाला था वो इसमें भर दिया है और अच्छे से बंद कर दिया है। ये देखिए किस तरीके से मैं कर रही हूँ, उसी तरीके से करिएगा। अब इसको अच्छे से बंद करना है, देखना है कि खुला ना रहे। अब इसको हम बेलेंगे नहीं, बस हाथ से चिपटा कर देंगे।
अब देखिए दूसरी भी मैंने इसी प्रकार से ली है, पहले कटोरी बना ली है, अब उसमें एक चम्मच हमने दाल का मसाला लिया है, इसको अच्छे से बंद कर दिया है। इसी तरीके से हम सारी लोइयाँ बना के रख लेंगे। अब तेल भी हमारा गर्म हो चुका होगा। तेल हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम रखना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल गर्म करेंगे तो खस्ते हमारे जल जाएंगे और अच्छे से फूलेंगे भी नहीं और अंदर से कच्चे भी रह जाएंगे। अब इस तरीके से इसको हमको अलट पलट के सेकना होगा और बार-बार इसकी आंच को भी देखते रहना होगा। अब देखिए इसी तरीके से अलट पलट के हम इनको सेक लेंगे। अब देखिए हमारे खस्ते एकदम बढ़िया बन के तैयार हैं, फूले फूले हैं, देखिए एकदम मार्केट जैसे लग रहे हैं। अब इन खस्तों को हम बाहर निकाल लेंगे। अब देखिए कानपुर के फेमस मसाला आलू और खस्ते हमारे बिल्कुल तैयार हैं। अब हम प्लेट लगाते हैं। प्लेट में सबसे पहले मैंने खस्ते रख दिए हैं और अब हम आलू रख देंगे। अब इसके साथ में आप चाहें तो कोई चटनी वगैरह भी ले सकते हैं या फिर रायता भी ले सकते हैं, आपको जो अच्छा लगे वो ले लीजिएगा। अब देखिए अब चलती हूँ अपने बेटे के पास लेके, देखती हूँ कि क्या बोलता है। वो तो देखिए इंतज़ार ही कर रहा था खाने का। दोस्तों मेरे बेटे को तो खस्ते बहुत पसंद आए हैं। दोस्तों ये रही हमारी आलू और खस्ते की रेसिपी। अगर आपको ये video पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे नए रेसिपी के साथ जुड़ सकें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए बाय बाय।